कुछ पाने की हो आस आस, कोई अर्मा हो जो खास खास आशा है हर कोशिक्ष में हो बार बार करे दर्याओं को आर बार आशा है So hello to all my viewers, I am Aakas Roy and welcoming all of you once again in Aakas Time Education So dear students, इस video में हम लोग discussion करेगे WebG 2021 के लिए last 30 days strategy आप लोग के लिए क्या क्या होना चाहिए कौन-कौन सी ऐसी ट्रिक्स, ऐसी टिप्स आप लोग को फोलो करनी चाहिए WebG 2021 के last 30 days के best of best preparation के लिए इस video में उसी बात में हम detail discussion करेगे So dear students, वीडियो को मन लागे देखना And साब साथ जो friends चैनल पर पहली बार आरो चैनल को subscribe करना वीडियो आपको मिलती रहेगी So dear students, थोड़ा गाउ में हूँ, थोड़ा background noise आ सकती है But ठीक है, उसको थोड़ा मैं cancel करनी की कोसित करूँगा By the way, वीडियो को पूरा देखना और पूरा तीज आच्छी तरिके से समाझ लेना तो मैं जो टिप्स और ट्रिक्स बताऊगा यह ट्रिक्स मैंने फॉलो किया था अच्छा किया था तो आप लोग जो लोग 30 देश्ट लास्ट थार्टी देश्ट पे सबजे बेस्ट प्रशन करना चाहते हो जिन्में लोग के प्रशन पूरा नहीं हुआ यह ट्रिक्स आसा काथ तो अगर आप लोग फॉलो किये तो रेजल्ट ज़रूर आएका एंड इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको पता होगा जादोपुर उनिवर्सेटी एंड साथ यसाथ उसपेंगल जॉयन पे कॉंसा सेफ स्कोर होना चाहिए आप लोग चैल्ट जुडियो जुटर सेफ स्कोर घ्या होगा यह सब चुदी के उपर इस वीडियो में हम लोग डिश्कोर सब्सेट करेंगे चलिए ठेक्स सब्सक्राइब करोगा तो नंबर वान पॉइंट इस डबली जरी जो होती है आपको फोर हावर्स पे 155 कोश्टिन सॉल्स करना होता है यहां पर सब्सक्राइब कोश्टिन होगा यह चीजे सोचना पूरा बेकार है नुमेरिकल बेस्ट सब्सक्राइब नहीं होता ऐसा बहुत सारे कोश्टिन रहती है जहां पर आपको थियोरी आपका थियोरी कंसेट ची़िए करने के लिए अगर सब्सक्राइब करने के लिए अगर आप केमिस्ट्री में आप वी क्लियर चुल्न करो करो प्लीज follow NCRT to clear your concept in chemistry and in case of physics if you follow H.C. Varma or other than D.C. Pandey D.C. Pandey, H.C. Varma, ऐसे कुछ books अगर आप लोग फॉलो करो and that will be enough to clear your concept तो वो जो दो बुक्स है, वो दो बुक्स अच्छी सरी कैसा, आप लोग पढलो जैसे कि इसके वाज़े से आपका concept जो है, theory की ऊपर, question practice नहीं, theory की ऊपर, main theory की ऊपर, आपका concept पकर होना बहुत जरूरी है, वेब जी के 155 questions जो total हाती है, उसको solve करने के लिए, okay, so that is the first strategy, first points, आपको यहां पर points देखने पर मिल रहा है, note कर लेना, okay, number two point जो मैंने आपके strategy वीडियो में बता रहा है, आभी में बता रहा हो, कि last 30 days अगर आपके हाथ में है, तो please, एक short note प्रिपेर कर लिजिए, एक week, only on one week time लिजिए, one week time लिजिए, और physics, chemistry, maths, जो जो चीज़े आप लोगों ने पढ़ी है, उन से important topics, important formulas, इसको लेके, एक short note प्रिपेर कीजिए, because जिनका short note अच्छा है, last moment preparation के लिए, एक सम से आगे के दिन पे exam hall पे जाके देखने के लिए, वो चीज़े बहुत फाइदिमन्त होती है, तो जिन लोग के लिए, अभी भी short notes प्रिपेर नहीं किये, I am quite 100% sure कि आप लोगों को exam hall पे जाके उसके कमी महसूस होगी, तो please, आप आप लोग प्रिपेर के लिए short notes को, because short notes के लाभा यहाँ पे आप लोग आगे आगे जाने में बहुत-बहुत ही problem होगी, तो make short notes is a very much important point for all of you, the third point is, मैं आपो जो third point बता जादो, to practice POIQ, डबलो जाई, exam के लिए, POIQ एक बहुत important चीज़े होती है, जो students need का, यही means का preparation कर रह as because POIQ आपको full concept देगी, कि क्या का concern आईगी, and साथी साथ उसे common questions, उसके related questions, POIQ के related questions भी, वही पची में आपको directly मिल जाएगा, so prepare practice POIQ, कोई book खरिच सकते हो, आप लोग आरियान का, MT जी का, प्रिपेर जो प्रिचर का books है, वह खरिच सकते हो, और कही सी भी, आप लोग जो to all of you, this is my third suggestion, third point, and the fourth point, fourth point also is very important, that is, start from the last, आप exam hall पे जब जब जाओगे, तो AFG के ओजी में paper में, हर paper पे आपको तीन category का question देखने को मिलेगा, तीन category का, number one category, वहापे आपको MCQ, एक number का MCQ देखने को मिलेगा, जहापे आपको one marks रहेगा, MCQ के लिए, और आपका negative mark रहेगा 1 by 4, 0.25 आपका negative mark रहेगा, जो option B रहेगा, option B means part B, part B में आपको दो number का question मिलेगा, और हर question पे आपका 1 by 2, 0.50 आपका negative marking रहेगा, and the part C, the last part, जो जिस part पे आपका हर question में दो marks रहेगा, but कोई negative marking नहीं रहेगा, last 10 questions for mathematics, and last 5 questions for physics and chemistry, total 20 questions, मैं आपको request करूगा कि अगर आप वो question ठीक से अदेम नहीं करोगे, कर पाओगे, तो इससे दो problem में आप पढ़ोगे, कि first questions होती है, वो questions आपका negative mark करी करती है, और simply 1 mark करी करती है, but last जो questions है, अधर आप उसको ठीक कर पाओ, तो आपका 2 marks, हर question पे आप 2 marks earn कर पाओगे, and सब सब कोई negative marking नहीं रहेगा, तो loss भ उससे आप लोग start करो, तो इससे exam पे ज्यादा score करने का probability and possibility जो है, chances बढ़ जाएगी, according to me, आप try करके भी, आपके home में, try कर भी के भी देख सकते हो, इससे कुछ results आच्छे आए है की नहीं आए है, so that is our third point to start from our last, so that is fourth point, next our fifth point is, आपको exam में जाके 155 questions करनी है, math में 75, and physics and chemistry क मिला के भी, आपको 30, 30, 60, means total 155 questions करनी है, only in 4 hours, so it is very much up to, आप लोग का इतना questions हो है, एक टाइम में, हर questions hard होगा, ये मानना बहुत कल़ बात है, हर questions hard questions नहीं होता, but questions का जो pattern है, वो easy भी रहता है, but इतना huge amount पर रहता है, कि solve करने के लिए, students का time consume हो जाएदा, time management नहीं होता, the time management, ये चीज़े student कर नहीं पाता, तो time management के लिए, आप लोग को पहले 5 to 6 full mock test देना है, the full mock test आप लोग को क्या करेगा, full mock test आप लोग को time management सिखाएगा, full mock test आपको exam preparation करवाएगा, साथ-साथ confidence built करवाएगा, तो full mock test अगर आप दो लोग देना चाहते हो, मैंने अकस्टेम एडूकर सिखाएगा करना चाहता हूँ, सामने के दिन तो भी सामने मान्त पर आपके ओजी exam से पहले 3 to 4 और mock test होगा, तो 5 to 6 mock test आप लोग को स्पेशाली प्रोवाइट करवाएगी, तो आप लोग उसाफ mock test पर अपियर होके, अपना confidence बिल्ड कर सकते हो, तो आप लोग 5 to 6 full mock test जो आपको देना है, तो आप लोग 5 पोईंट, तो आप लोग 5 पोईंट आपको लास्ट वान मान्त पर फॉलो करनी है, अगर आप लोग यह पोईंट फॉलो किये, तो आसा करता हूँ, जो score आप लोग ट्राइ करें, वो score तो ज़रूर आप लोग एचिव करता होगे, आप बाते आती है, safe score सेर कीट का है, यह thoughts बहुत से स्टुएंट का है, बहुत से स्टुएंट से मुझको पूछा, ज़ादपूर इनुवसिटी का safe score सेर क्या है, सेर, वेब जी में कोई एक कोलेज पाणने के लिए, अच्छी कोलेज पाणने के लिए safe score किया है, तो आप लोग को मैं बता देना चाहता हूँ, कि ज़ादपूर इनुवसिटी का safe score 100 प्लस है, अगर आप लोग 100 number score करते हो, तो ज़ादपूर इनुवसिटी में कोई ना और OBC के लिए, आप कह सकते हूँ, 85, and ST के लिए, 75, and ST के लिए, 65, that is the safe score category wise for Jadapur University, and आप कह सकते हो की good rank, तो कोई अच्छा कॉलेज के GEC, GEC, कोई भी IEM, कोई भी अच्छा कॉलेज पाने के लिए, कितना safe score करना पता है, तो आप लोग का, वेब जी का safe score जो होती है, वो 60 to 65, अगर आपका 65 से अबाब रहा, तो ज़रूर कोई ना कोई अच्छी कॉलेज पे ठीक थाक सी ब्रांच आपको मिल जाएगे, so that will be the safe score for all of you, so आज के वीडियो में, इस वीडियो में हमने डिसक्शन किया, कि लास्ट थार्टेज में कितना की कॉन कॉन सी स्टाजी मान के आपको फॉलो करके आपको प्रिवर्शन करने चाहिए, and as well as Jadapur University and Kolkata में and West Bengal पे रहा, most important colleges पे किदना safe score जा सकते उसके बाड़ में, so meet you in the next video, so तब तक के लिए, thank you and friends के साथ सेर करना, अगर ये helpful था तो, ताज के लिए इतना ही, thank you for watching, thank you to all.